ipl का प्राकृतिक बहुपोषक उर्वरक पॉलीहैलाइट ये पूर्णतया बहुपोषक प्राकृतिक उर्वरक है। इसको बनाने में किसी भी रसायन का प्रयोग नहीं किया जाता है। पॉलीहैलाइट में पोटाश 12.5 प्रतिशत, सल्फर 17.5 प्रतिशत, कैल्शियम 15 प्रतिशत, मैग्नीशियम 5 प्रतिशत पाया जाता है। ये एकमात्र ऐसा उर्वरक है जिसमें ये चारों तत्व प्राकृतिक रूप में भरपूर मात्रा में उपलब्ध हैं। ipl polyhalite बहुपोषक प्राकृतिक उर्वरक की प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार हैं। पोटेशियम, सल्फर, मैग्नीशियम और कैल्शियम युक्त सल्फेट आधारित पहला और एकमात्र उर्वरक। इसकी एकल क्रिस्टल संरचना मृदा में पोषक तत्वों की उपलब्धता को लंबे समय तक बनाए रखती है। ये धीमे घुलने वाला, आसानी से अवशोषित होने वाला, कम लवणता सूचकांक का एक उत्कृष्ट उर्वरक है। ये सभी प्रकार की फसलों एवं मृदाओं के लिए उपयुक्त है। ipl polyhalite के प्रमुख लाभ हैं। पॉलीहैलाइट में क्लोराइड की मात्रा बहुत कम है, अतः क्लोराइड संवेदनशील फसलों के लिए भी एक उपयुक्त उर्वरक है। ये प्राकृतिक उर्वरक जैविक खेती में भी सल्फर, पोटाश, कैल्शियम एवं मैग्नीशियम की आपूर्ति के लिए एक उपयुक्त स्रोत है। पॉलीहैलाइट उपज में वृद्धि, बेहतर गुणवत्ता और अधिक लाभ के लिए एक उचित उर्वरक है। ipl की एक मुख्य परियोजना है पोटाश फॉर लाइफ, जिसके तहत उर्वरकों के प्रयोग एवं उसके इस्तेमाल से होने वाले लाभ को दिखाने के लिए किसानों के खेत पर फसल प्रदर्शन लगाए जाते हैं, जहां ipl के विशेषज्ञ की देखरेख में किसानों ने पॉलीहैलाइट का प्रयोग किया है, जो इसका अधिक लाभ उठा रहे हैं।
ये गन्ना हमने लगाया है, इसमें पोली हाईलाइट दो एकड़ ज़मीन है हमारी। इसमें हमने एक एकड़ में सौ किलोग्राम के हिसाब से हमने इसमें पोली हाईलाइट लगाया है। पिछले साल भी लगाया था एक एकड़ में, तो इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। और गन्ने की मोटाई, फुटेर इसकी जो वो बहुत बढ़िया है। तो किसी भी तरह का कहीं कोई नुकसान नज़र नहीं आया हमें, इसीलिए हमने इस बार दोबारा भी लगाया इसको।
ये जो आप गन्ने की फसल देख रहे हो, ये ipl मिल ने एक खाद बनाई थी, इसका नाम था पॉलीहैलाइट। ये हमको दिया गया। इसका जो रिजल्ट था ये इतना जानवर रिजल्ट था, सभी भाई आगे फसल देख सकते हैं। खेत हमारा चौदह बीघे का जो भी हो, हमने एमडी से बात करी, इन्होंने छूट भी बहुत दी, बहुत अच्छी खाद। इसका इसका प्रचार जितना भी हो उतना करा जाए, क्योंकि ये जो हो एक तो गन्ने में रोग नहीं आने देती। इसका सबसे बड़ा जो कारण हुआ आपका रोग बहुत कम दवाई गिरी इसमें, बहुत वो मामला हुआ। हमारी बात हुई ipl से बैठ के, तो बैठ के जितनी भी बात हुई तो सही बात हुई सारी, और बढ़िया खाद दी उन्होंने।
हमारे देश में गन्ना एक नकदी फसल है जो 10 से 12 महीनों में पककर तैयार हो जाती है। ipl उत्तर प्रदेश में जहां एक ओर छह गन्ना मिलों द्वारा चीनी का उत्पादन कर रही है, वहीं दूसरी ओर किसानों को गन्ने की उन्नत किस्में एवं पॉलीहैलाइट दिलवाकर अधिक गुणवत्तापूर्ण उत्पादन की ओर प्रेरित कर रही है।
हमारी ipl मिल है, इनके अधिकारियों ने आके बताया कि भाई आप पोली हाईलाइट लगाओ। तो पोली हाईलाइट में हमने जो देखा उसमें चार पोषक तत्व हैं, पोटास, सल्फर, मैग्नीशियम और कैल्शियम। कैल्शियम हम पहले कैल्शियम नाइट्रेट के रूप में डालते थे, जो हमें 16 परसेंट वो मिलता है उस बोरे में कैल्शियम। हमें 16 परसेंट के साथ साथ तीन अन्य पोषक तत्व भी इसी में मिल जा रहे हैं। तो हमारी कहीं ना कहीं लागत कम हो रही है, लागत कम हो रही है तो हमें आमदनी ज़्यादा होगी।
मैं जो ipl वालों का पोली हाईलाइट प्रोडक्ट है, इन्हें मैं कम से कम तीन साल से यूज कर रहा हूँ और इन्हीं के मार्गदर्शन में हमने जो polyhalite लगाया वो गन्ना बुआई में भी लगाया, जो आपके पास सामने यो गन्ने का खेत है ये उसी का नतीजा है। और मैं कहता हूँ सभी किसान भाइयों से मैं कहूँ, चाहे थोड़ा यूज करें, एक बीघे में यूज करें, दो बीघे में यूज करें, लेकिन इसे यूज करें और इसके रिजल्ट देखें।
मेरठ, मुजफ्फरनगर एवं सहारनपुर जनपद के गांव में ipl के अधिकारियों ने गन्ना बुआई के समय से लेकर कटाई तक किसानों को पॉलीहैलाइट की प्रयोग विधि से अवगत कराया। इस क्षेत्र के किसान गन्ने में पॉलीहैलाइट का प्रयोग कर काफी उत्साहित हैं।
मैं जो तितावी मिल शुगर मिल के जीएम साहब हैं, सभी कर्मचारी हैं, उनकी सलाह से, उनके कहने से polyhalite का यूज कर रहा हूँ तीन साल से ही, और बेहद बढ़िया रिजल्ट हैं। ज़मीन की पावर बढ़ाता है और जी गन्ने को मजबूत करता है, गन्ने का रंग बढ़ा कर रखता है, पैदावार बहुत अच्छी है। वैसे और किसानों को भी मैं सलाह दे रहा हूँ polyhalite का प्रयोग करें।
हमें ये गन्ना बहुत ही निरोगा और बीमारी नीत बिल्कुल साफ सुथरा गन्ना, गोला भी अच्छा और हमें इसका बहुत ही बेनिफिट हुआ। और मेरी से मैं तो लोगों से भी ये कहता हूँ कि हमारे गांव में लगभग नब्बे परसेंट गन्ने की खेती होती है और सब अब की बार में लगभग नब्बे परसेंट में से अस्सी परसेंट तो पोलियाडे का इस्तेमाल करेंगे और मेरी भी सलाह उन्हें यही रहेगी।
पिछले साल जनपद मेरठ में किसानों ने उत्पादन बढ़ाने हेतु पॉलीहैलाइट उर्वरक का प्रयोग किया, जिसके बहुत अच्छे सकारात्मक परिणाम रहे।
जी मेरे पास जब मैं गन्ना बोने से पहले सकुत्ती की मिल वाले आए, उन्होंने पोली हाईलाइट ipl वालों का वो बताया, मैंने घेरा एक गड्ढे में 200 ग्राम जी, उससे पैदावारी बहुत अच्छी है, इससे अच्छा किसी का भी रिजल्ट नहीं, बहुत अच्छा पैदावार है, बहुत बढ़िया गन्ना।
हम अपने खेत में अच्छी पैदावार लेने के लिए पॉली हाईलाइट का प्रयोग करते हैं। इसमें हम जैसे हमारा हुआ गेहूँ, और गन्ना और धान इनका प्रयोग कर इनमें इनका प्रयोग करते हैं, इसलिए इनकी हमें पैदावार बहुत अच्छी मिलती है।
ipl ने उत्तर प्रदेश में गांव रोहाना खुर्द, रोहाना कला के गांव में प्रदर्शन लगाए हैं, जिनके परिणाम गुणवत्ता एवं उत्पादन की दृष्टि से बहुत सकारात्मक रहे हैं।
polyhalite ये खाद पिछले साल इन लोगों ने हमको दिया, इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट आए। इसका जर्मिनेशन भी बढ़िया आया, इसकी लंबाई भी बढ़ी, मोटाई भी बढ़ी और बाकी किसानों ने और ने भी जो लगाया उसके भी रिजल्ट बहुत अच्छे आए। इसीलिए इस साल इस प्लॉट में लगवाया है और उसके रिजल्ट बहुत आप सामने देख रहे हो कितने अच्छे रिजल्ट इसके आए हैं। और मैं सभी किसान भाइयों से सिफारिश करूंगा कि वे इसे लगाएं और अपना ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएं।
जैसा कि आपको बताया गया कि polyhalite पूर्णतया बहुपोषक प्राकृतिक उर्वरक है। ये हमारे देश की करीब करीब सभी रबी एवं खरीफ की मुख्य फसलों, फल एवं सब्जियों के उत्पादन बढ़ाने में महत्वपूर्ण उर्वरक है।
मैं पिछले तीन साल से polyhalite यूज कर रहा। इसमें तीनों सेकेंडरी न्यूट्रिएंट है, एक पोटास है और एक से अट्ठारह वैरायटी है गन्ने की, इसमें यूज किया। एक खेत ऐसा भी है जिसमें यूज नहीं किया, वो बिना यूज का खेत है। अच्छा, प्राकृतिक उर्वरक है, इसका नुकसान भी कुछ नहीं। पैदावार पर बहुत ज़्यादा फर्क है, डेढ़ गुना के लगभग अंतर है इसमें और जिसमें नहीं डाला। मैं तो सबको ये सलाह दूँ इसका लगातार इस्तेमाल करें।
समय समय पर ipl के अधिकारी किसानों के खेतों पर किसान गोष्ठी एवं प्रगतिशील किसानों को सम्मानित भी करती है। इस प्रकार polyhalite द्वारा खेती में आवश्यक तत्वों की पूर्ति करता है। इससे मृदा की उर्वरकता भी बढ़ती है। फसलों की जड़ और गहरी होने से मजबूती के कारण गिर नहीं पाती है और उत्पादन में आशातीत वृद्धि होती है। ipl का polyhalite समझदार किसानों की पहली पसंद बन चुका है।